हेलो students, ये वीडियो तभी आपको समझ में आएंगे जब आपने chrome extension development का चैप्टर वन और टू पढ़ा है। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट मिलेगा आपको chrome extension development का, इसे ब्राउज करके पढ़ लीजिए। इस वीडियो में हम ऐसा chrome extension develop करेंगे जो यूजर की हिस्ट्री को रिट्राइव करेगा। यूजर के हिस्ट्री का मतलब क्या हुआ, ब्राउज़र में जो भी काम यूजर करता है उनका सारा रिकॉर्ड हिस्ट्री में स्टोर होता है। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ मैंने chrome extension बनाया है जिसमें वो सारा यूआरएल आ रहा है जिस पे मैंने विज़िट किया था। तो इसी प्रकार से आप यूज़र के यूआरएल को कैसे रिट्राइव करोगे जिस पे यूज़र ने विज़िट किया था, ज़रा उसके बारे में जानिए। जो कोड आपने पिछले वीडियो में किया था उसे ओपन कर लीजिए। मैनिफेस्ट डॉट जेसन के अंदर यहाँ पे हम एक परमिशन लेंगे हिस्ट्री, क्योंकि हिस्ट्री एक्सेस करना है यूजर का तो हिस्ट्री एक्सेस करने का परमिशन आपको ऐड करना होगा। इंडेक्स डॉट जे एस में आ जाइए, विंडो ऑन लोड फंक्शन के अंदर यहाँ पे क्रोम के अंदर से हिस्ट्री एपीआई को एक्सेस करेंगे और फिर इसके अंदर से सर्च कंस्ट्रक्टर को एक्सेस करेंगे। इसमें दो पैरामीटर, पहला आपका जेसन डेटा और दूसरा आपका कॉल बैक फंक्शन। यहाँ पे कुछ हम प्री डिफाइंड प्रॉपर्टीज़ डिफाइन करते हैं जिसके माध्यम से यूजर के हिस्ट्री को कंट्रोल किया जाता है। हमें सारा हिस्ट्री चाहिए यूजर का तो टेक्स्ट प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और इसे एम्प्टी कर देंगे। ऐसा करने से यूजर अब तक जितने भी वेबसाइट पे जा चुका होगा सारी की इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएंगी। वो सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ रिसीव होगा, जिस नाम से आप पैरामीटर फंक्शन के अंदर पास करोगे उसमें रिसीव होगा। टेस्टिंग करने के लिए यहाँ देखिए मैं कंसोल डॉट लॉग के अंदर पास कर देता हूँ डेटा को ऐसे। सबसे पहले तो मोर टूल्स में आकर एक्सटेंशन को ऐसे ओपन कीजिए, डेवलपर मोड को ऐसे ऑन कर लेंगे और पहले से अगर एक्सटेंशन है पिछले वीडियो वाला तो उसे रिमूव कर दीजिए और फिर लोड अनपैक्ड पे क्लिक करेंगे। ऐप को चूज़ कर लीजिए यहाँ से ऐसे। अब देखिए मैं न्यू टैब लेता हूँ और इस पे क्लिक करता हूँ एक्सटेंशन पे। छोटा सा विंडो है, इसी विंडो पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाएंगे और फिर कंसोल पे क्लिक करेंगे तो हमें रिजल्ट मिला। देखिए मैं जिन जिन वेबसाइट्स पे गया हूँ सारे वेबसाइट्स का डिटेल मुझे मिल गया। ये टाइम है कब मैंने विजिट किया था। कुछ वीडियो के बाद हम एक प्रॉपर एप्लीकेशन बनाएंगे, लेकिन फ़िलहाल एक्सेस करना सीखिए। टाइटल अगर हम एक्सेस करेंगे तो टाइटल मिल जाएगा, अगर हम यूआरएल एक्सेस करेंगे तो यूआरएल मिल जाएगा। अब इसको प्रेजेंट कैसे करना है ज़रा उसको देखिए। ये देख रहे हैं एरे के अंदर रिजल्ट आया zero one two three four five. हमें सारे डेटा को एक्सेस करना है तो लूप चलाना होगा क्योंकि एरे में एक से ज़्यादा इंडेक्सिंग नंबर है।
सो, यहाँ जाइए, वेरिएबल क्रिएट कर लीजिए आई के नाम से। फॉर लूप का इस्तेमाल कीजिए, आई का वैल्यू ज़ीरो। ये लूप कब तक चलेगा, जितना डेटा होगा तब तक। जैसे अगर एरे में यहाँ देखिए कितना डेटा आया 99, तो हमें लूप ज़ीरो से लेकर 99 टाइम्स चलाना होगा, इसलिए मैंने यहाँ डिफाइन किया ज़ीरो और यहाँ डिफाइंड है ज़ीरो से लेकर 99 टाइम्स आपका लूप चलेगा। और ये रहा आई में इंक्रीमेंट ऑपरेटर। अब अगर आप यहाँ पे डेटा आई पास करते हो तो फर्स्ट टाइम डेटा ज़ीरो, यानी कि ये देखिए ये ज़ीरो, सेकेंड टाइम वन, फिर थर्ड टाइम टू और फिर फोर्थ टाइम थ्री। तो ऐसे ही करते करते सारा इंडेक्सिंग नंबर का डेटा आ जाएगा। हमें टाइटल एक्सेस करना है, सो वेरिएबल क्रिएट कर लीजिए ऐसे टाइटल के नाम से और इसमें टाइटल को एक्सेस करके ऐसे रख लेंगे। देखिए ज़रा यूआरएल अगर प्राप्त करना है तो कौन सा प्रॉपर्टी एक्सेस करेंगे, यूआरएल। अगर ये सब चीज़ आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपने जावास्क्रिप्ट सही से नहीं पढ़ा है। अब यहाँ पे आप कुछ एलिमेंट को क्रिएट करो, जैसे मैंने हेडिंग नाम का वेरिएबल क्रिएट किया। एलिमेंट क्रिएट करने का मतलब है टैग क्रिएट करना। सो जावास्क्रिप्ट में टैग को क्रिएट करने के लिए क्रिएट एलिमेंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। मुझे एच फोर टैग क्रिएट करना है, सो मैंने ऐसे एच फोर टैग को डिफाइन किया। अब आप हेडिंग से एच फोर टैग को एक्सेस कर सकते हो जिसको रिसेंटली आपने यहाँ पे क्रिएट किया होगा। इस एच फोर के अंदर क्या राइट करना है वो डिफाइन करने के लिए इसमें इनर एच टी एम एल को पास करेंगे। हमें टाइटल को राइट कर देना है एच फोर के अंदर। ये देखिए, अब इसके ठीक बाद एंकर टैग क्रिएट कीजिए जिसमें आप अपने यूआरएल के बारे में डिफाइन करोगे। कॉपी पेस्ट कर लीजिए उसे, लिंक नाम का यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट करना है आपको और यहाँ डिफाइन कर दीजिए एंकर टैग क्रिएट होगा। सिंपली लिंक के अंदर आपको क्या राइट करना है वो डिफाइन कीजिए। तो एंकर टैग में मैंने इनर एच टी एम एल को पास किया, मुझे राइट करना है लिंक में यूआरएल को। सो आप ऐसे डिफाइन कर दो। एक और चीज़ याद होगा आपको, जब भी एंकर टैग क्रिएट करते हैं उसमें एच रेफ का वैल्यू बनाते हैं तभी तो क्लिक करने के बाद वो खुलेगा। तो एच रेफ का वैल्यू क्या बनेगा, जो यूआरएल होगा वो, तभी हम यूआरएल पे क्लिक करेंगे तो यूआरएल हमारा खुल जाएगा। अब आपको डिसाइड करना है कि ये दोनों कहाँ प्रेजेंट होगा। मैं डिफाइन कर देता हूँ कि ये दोनों बॉडी में प्रेजेंट होगा। सो पहले हम टाइटल को अपेंड करेंगे। तो देखिए टाइटल वाला जो एलिमेंट है वो कौन से वेरिएबल में है, हेडिंग वाले वेरिएबल में। और फिर इसके बाद जो लिंक वाला एलिमेंट है वो कौन से वेरिएबल में है, लिंक में। तो आप यहाँ पे ऐसे पास कर दो लिंक वेरिएबल को। ज़रा टेस्टिंग कीजिए, न्यू टैब ले लीजिए और इस पर क्लिक कीजिए। देखिए टाइटल आया और ये रहा टाइटल का यूआरएल, फिर टाइटल आया यूआरएल, टाइटल आया यूआरएल। अगर यूआरएल ओपन करके देखना है तो राइट क्लिक करके यहाँ ओपन लिंक के न्यू टैब पे क्लिक करेंगे तो देखिए यूआरएल ओपन हो गया। एक बार wap institute dot com पे विजिट करके सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे क्लिक कीजिए ताकि आपको वैप इंस्टीट्यूशन की ऑनलाइन क्लासेस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हो सके। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें। वैप इंस्टीट्यूट की वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।